जय काल भैरव जय गुरु। मैं तांत्रिक दैत्य ये वीडियो आप सबके लिए लाया हूँ। आज का जो वीडियो का विषय है कि कब्र की मिट्टी और कोई कब्र जहाँ कोई मनुष्य का शव गड़ा हो, क्या उसकी मिट्टी को उठाने से या उसकी मिट्टी कहीं रखने से किस प्रकार का काला जादू उस मिट्टी से होता है। और किसी कब्र के पास बहुत सारे लोग जो मेरी वीडियो देख रहे होंगे वो जानते होंगे, खासकर जो लोग किसी मुस्लिम तांत्रिक के पास जाकर कोई तांत्रिक क्रिया करवाते हैं या किसी को अपने वश में कराते हैं, किसी कन्या को या किसी पुरुष को किसी प्रकार का वशीकरण कराते हैं, उसमें कई बार कहा जाता है कि फला ताबीज को कब्र के पैरों की तरफ गाड़ देना है और गाड़ के आ जाना है, पीछे नहीं मुड़ के देखना है। इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें आती हैं। और कब्र की मिट्टी उठा के लाई जाती है, कब्र की मिट्टी उठा के लाई जाती है, उसके ऊपर एक तांत्रिक क्रिया की जाती है, उसके पश्चात बहुत सारे ऐसे प्रयोग किए जाते हैं। तो मैं अब तुम्हें बताऊंगा आखिर कब्र की मिट्टी खतरनाक क्यों है और कैसी कब्र की मिट्टी काम करती है। देखो, कब्र की मिट्टी फ़ायदेमंद भी है और नुकसानदायक भी है, ठीक है। कुछ तांत्रिक कब्र की मिट्टी का प्रयोग अच्छे के लिए भी करते हैं और कुछ तांत्रिक इसका बुरे के लिए भी करते हैं। यदि एक मीटर लाल कपड़े में एक मुट्ठी कब्र की मिट्टी बांध दी जाए और एक नारियल पे बर्ज तांत्रिक क्रिया का प्रयोग कर दिया जाए और वह सारी सामग्री किसी एक हांडी के अंदर, बड़ी हांडी के अंदर रख दी जाए और उस हांडी का मुंह काले कपड़े से बांध दिया जाए और उस हांडी को यदि किसी भवन के घर के आगे रख दी जाए तो मेरा विश्वास मानिए, मैं कसम खाता हूँ महादेव की, महाकाल भैरव की, उस घर का सर्वनाश होने से कोई नहीं रोक सकता। उस घर का समझना बिल्कुल पतन हो जाएगा। उस घर का काम कारोबार, उस घर के लोगों की सेहत सब खराब हो जाएगी। धीरे धीरे उस घर को ये समझ लेना मुसीबतें ऐसे निगल जाएंगी जिस प्रकार कोई अजगर अपने शिकार को अपने पेट में निगल जाता है। इतने खतरनाक प्रयोग हैं, ठीक है, लेकिन इतना साधारण नहीं है कि तुमने कोई मिट्टी ली और काले लाल कपड़े में बांधी या काले कपड़े में बांधी और जाके किसी के घर के आगे धर दी नारियल रख के, तो उससे कुछ हो जाएगा। वज्र क्रिया, वज्र तांत्रिक क्रिया वही जानता है जो तांत्रिक है। वज्र तांत्रिक क्रिया के माध्यम से ही ये काम होता है। जब तक वज्र तांत्रिक क्रिया उस नारियल पे और वह जो मिट्टी है, जो कब्र की मिट्टी, एक मुट्ठी मिट्टी लाई जाती है और लाल कपड़े में रखी जाती है और उसका जो मुंह बांधा जाता है, एक पोटली बन जाती है, उसके ऊपर रात्रि को एक से डेढ़ बजे अगर वो वज्र क्रिया ना की जाए तो उसके बिना ये क्रिया काम नहीं करती।
तो कब्र की मिट्टी बहुत ख़तरनाक होती है। एक प्रकार से जिस प्रकार से समझ लियो अकाल मृत्यु योग किसी के ऊपर लग जाता है, जिसकी अकाल मृत्यु का योग बन जाते हैं, और बड़े-बड़े विद्वान कहते हैं ये जो व्यक्ति है ये अकाल मृत्यु को प्राप्त होगा। इसी प्रकार से एक ऐसा द्वार उस घर के ऊपर, उन लोगों के ऊपर खोल दिया जाता है यदि ये तांत्रिक क्रिया किसी भी हाल में किसी के ऊपर कर दी जाए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दुश्मनी में किसी के घर के आगे आपने देखा होगा हांडी या काले कपड़े में चने की दाल या काली उड़द की दाल या कीले या नींबू मिलते हैं, रख देते हैं, कोई किसी घर में फेंक देता है। तो याद रखें इस बात को कभी भी सहजता से ना लें और ये ना सोचें कि ये सब कुछ नहीं होता। जिस आदमी ने तुम्हारे घर के अंदर या तुम्हारे घर के बाहर या दुकान के बाहर किसी ने इस प्रकार की कोई भी तांत्रिक क्रिया कर दी है या कुछ रखा तुम्हें मिला है, सबसे पहले तो यह है कि तुम उसकी फ़ोटो खींच लो। उसकी फ़ोटो खींच के तत्काल प्रभाव से या तो मुझे भेजो या किसी ऐसे तांत्रिक से जो तुम्हारा संपर्क है, तुम्हारे कोई गुरु हैं कुल के, उन्हें दो, ताकि तुम्हें ये पता चल जाए, फोटो से हमें ये पता चल जाएगा इसमें कौन कौन सी सामग्री है। यानी बाहर से जब बंधा है तो हम समझ जाएंगे ये कौन सी क्रिया की गई है, तो इसकी काट कैसे करनी है, ठीक है। इससे बहुत सहायता मिलती है। और कभी भी मान लो तुम्हारे घर के बाहर या घर के अंदर या कहीं भी या किसी ऐसे स्थान पे, या तुम्हारा रास्ता है घर से निकलने का, उस स्थान के बीच में किसी ने ऐसा कोई टोना टोटका करके रख दिया है और तुम्हें वहाँ से गुजरना है, मजबूरी है निकलने की, नहीं गुजर पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? तो बहुत ध्यान से सुनना मेरी वीडियो। ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? देखो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए, तुम्हें अपने घर जाना है वापस लौट कर, ठीक है, गंगा जल लाना है। अगर गंगा जल रखा है तो ठीक है, और गंगा जल नहीं रखा है तो शुद्ध एक लोटा लें, उसे अच्छे से धो लें, साफ कर लें, उसके अंदर जल भर लें, ठीक है। और उस लोटे के अंदर या तो हनुमान चालीसा या किसी प्रकार का सात्विक मंत्र उसमें पढ़ लें, और पढ़ने के पश्चात उस जहाँ पे टोटका हो रखा है उसके ऊपर वो जल गिर दें। और जल गिरने के बाद पैर में से जूता चप्पल जो भी पहन रखा हो, इसमें स्त्री हो पुरुष हो, और सात बार जो है उस टोटके के ऊपर अपने जूते का या चप्पल का प्रयोग करते हैं, यानी कि सात बार मारना, एक दो तीन चार पाँच छः सात। इससे वो जो टोटका है खंडित हो जाएगा और जो तुमने मंत्र पढ़ा है उस लोटे के ऊपर, लोटे के जो जल में तुमने पढ़ा है, उससे तुम्हें ये लाभ मिलेगा कि किसी प्रकार का असर जो है तुम्हारे ऊपर नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो उसकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा वो टोटका। तो ये तो एक साधारण सी जानकारी मैंने तुम्हें दे दी है, ठीक है। अब पता नहीं किसका फ़ोन आ रहा है, फ़ोन मैं ऑफ कर देता हूँ, पहले तुमसे बात कर लेता हूँ सबसे, तुम्हें जानकारी देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है।
तो ये तो जानकारी मैंने तुम्हें दी है कब्र की मिट्टी की, इसके बीच में एक जानकारी मैंने तुम्हें टोटके की दे दी, ठीक है। तो कब्र का मिट्टी कौन-कौन लोग जो है इस्तेमाल करते हैं? देखिए, बहुत से लोग गर्भवती महिलाओं का गर्भ गिराने के लिए भी जो है कब्र की मिट्टी का प्रयोग करते हैं। कब्र की मिट्टी का मतलब ये नहीं कि कोई कब्र ही हो, ठीक है, कब्रिस्तान ही हो, जहाँ पर भी तुम्हें आशंका हो कि फला जगह कोई मुर्दा गड़ा है और उस स्थान से जो है तुम कब्र की मिट्टी ला सकते हो। कब्र की मिट्टी मतलब एक हाथ, यानी कि जब तुम्हारा हाथ है तो दो या तीन उंगली नीचे से मिट्टी अपने हाथ से मोटी मुठ भर के ला सकते हो और लाने के बाद उसका प्रयोग कर सकते हो। इसका प्रयोग बहुत से लोग किसी जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनका गर्भ गिराने के लिए, यानी कि महिलाएं जब किसी से ईर्ष्या करती हैं, कोई महिला महिला किसी से ईर्ष्या करती है और किसी का गर्भ गिरा देती है, उसमें भी जो है कब्र की मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। इसके अंदर तांत्रिक क्रियाएं की जाती हैं, उसके पश्चात जो है इसका प्रयोग करके भी गिराया जाता है, ठीक है। और किसी के घर में फेंक देने से, किसी की दुकान बांधने में, ठीक है, और किसी घर का सर्वनाश करने में, अगर कोई आदमी चाहे इस सब से बचना तो उसे चाहिए कि किसी तांत्रिक से संपर्क करे। तांत्रिक से मतलब यह है कि वो तांत्रिक हो, हर जटाधारी तांत्रिक नहीं होता है। तांत्रिक वो होता है जिसे तंत्र का ज्ञान है, तंत्र काम कैसे करता है, ये एक प्रणाली है, ये किस प्रकार कार्य करती है वही जानता है, ठीक है। तो सबसे पहले अपने घर के अंदर हमेशा एक तो जो तुम्हारी नींव होती है, या नींव पहले नहीं करवाया है तो बाद में गड्ढा खुदवा कर यंत्र होते हैं, ठीक है, तांत्रिक यंत्र होते हैं, वो गड़वाएं चारों दिशाओं में, एक बीच में गड़वाएं, चारों दिशाओं में गड़वाएं। उसके बाद अपने घर को किलवा लें ताकि भविष्य में कोई मिट्टी फेंके या किसी प्रकार का कोई टोटका करे, उससे जो है तुम बच सको। कब्र की मिट्टी बहुत खतरनाक होती है, ठीक है। कब्र की मिट्टी बहुत खतरनाक होती है, इसका प्रयोग बहुत बहुत किया जाता है और ख़ासकर मुस्लिमों में भी बहुत किया जाता है, इसका बहुत प्रयोग है। मुस्लिमों में भी इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग कब्र की मिट्टी का किया जाता है। बहुत सारे ऐसे ऐसी ऐसे ऐसे अमल हैं जो लोग करते हैं और कब्रिस्तान में जाते हैं। कुछ तो ऐसे हैं अमल हैं जिसके अंदर कोई जो कब्रिस्तान होता है उसमें बैठ के सारी रात कोई चीज़ पढ़नी होती है। कुछ ऐसे मंत्र होते हैं, याद रखना, जो लोग काला जादू करते हैं, जो इसके विशेषज्ञ हैं, जो इस क्षेत्र में जो है रुचि रखते हैं, जो इस क्षेत्र के जानकार हैं, वो जानते हैं कि कब्र की मिट्टी क्यों इतनी खतरनाक होती है। कब्र की मिट्टी से बहुत सारी चीज़ें बहुत आसानी से की जाती हैं। अब मैंने ये वीडियो बनाई है, इसका ये मतलब नहीं है कि तुम किसी के ऊपर प्रयोग कर दो, ठीक है, ध्यान रखना। अगर तुम्हें लगता है किसी ने तुम्हारे ऊपर प्रयोग किया है तो उसकी काट कैसे करनी है ये समझ लो, इससे कैसे बचना है, ये भविष्य में किसी ने किया हो।
मैंने जो बताया है, कोई भी लोटा ले, अगर किसी ने कर रखा है या घर में किसी ने फेंक दिया है तो अपने घर में सबसे पहले तांत्रिक क्रिया द्वारा सिद्ध किए तांत्रिक यंत्र होते हैं, वो गड्ढा खुदवा के बीच में गड़वाएं और चारों दिशाओं में गड़वाएं और अपने घर को जो है, भवन को जो है किलवा लें। उसके पश्चात ही जाके पूरा घर सुरक्षित होता है। घर अगर सुरक्षित हो गया और मान लो किसी ने कब्र की मिट्टी का प्रयोग करके किसी महिला के ऊपर, किसी गर्भवती महिला के ऊपर या किसी भी आदमी के ऊपर कोई तांत्रिक प्रयोग किया है, अगर वो व्यक्ति उस घर के अंदर आ जाएगा तो उसके ऊपर से असर भी कट जाता है। उस घर के अंदर उसके ऊपर असर नहीं होता। घर से जाने के बाद असर हो जाए उसकी हम कोई गारंटी नहीं लेते, लेकिन घर के अंदर उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई असर नहीं होता। अब मैं आप सबसे आज्ञा लूँगा। ये वीडियो अगर तुम सबको अच्छी लगी, इसमें जानकारी जो मैंने दी है तुम सबको यदि अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और जितना हो सके शेयर करें, ठीक है। ये बहुत अच्छी जानकारी दी है और बस यही मैं चाहता हूँ कि जितना हो सके इस वीडियो को जो है लाइक करें। जय काल भैरव, जय घोर।